नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Zee News की खास पेशकश jyotish guru में। मैं हूं आपका jyotish guru शिरोमणि सचिन। हमारी इस सीरीज के दौरान हम आपको बता रहे हैं कि चंद्र ग्रहण जो कि भारत में दृश्य नहीं है, लेकिन उस चंद्र ग्रहण का आपके मन पर, आपके मस्तिष्क पर और आपके शरीर पर जरूर फर्क आ सकता है। क्योंकि चंद्रमा एक है, वह जहां भी पीड़ित होगा, जहां भी केतु से ग्रसित होगा, तो आपके मन पर, आपके शरीर पर इसका दुष्प्रभाव जरूर पड़ेगा। तो चंद्र ग्रहण के दौरान आपको कौन सा उपाय करना है और चंद्र ग्रहण के बाद यानी आज ही के दिन आपको क्या दान करना है, यह आपको बताएंगे। आज का दिव्य मंत्र भी बहुत खास होने वाला है, जो आपकी बहुत सारी रुकावटों को खत्म कर सकता है। और कौन कौन सा आप चंद्र ग्रहण काल के बाद दान करेंगे यह भी आपको बताएंगे। और महिलाओं के लिए यानी हमारी माताओं बहनों के लिए आज बेहद खास उपाय लेकर आए हैं हम। लेकिन पहले जानते हैं आज का दिव्य महामंत्र। ओम मृत्यु संहारकाय नमः, इस मंत्र को आप नोट करें। ओम मृत्यु संहारकाय नमः, इस मंत्र का 108 बार आज ही के दिन यानी चंद्र ग्रहण काल के दौरान आप जाप करेंगे तो हर तरीके से आपके मन में समाया हुआ भय बिल्कुल खत्म हो जाएगा। तो इस दिव्य महामंत्र को आप नोट जरूर करें। अब बढ़ते हैं आज के दैनिक पंचांग की तरफ। आज का दैनिक पंचांग 16 मई 2022, दिन सोमवार, वैशाख मास, शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि, नक्षत्र रहेगा विशाखा, चंद्रमा, राहु काल का समय नोट करिए आप, जिससे सभी लोग डरते हैं, सुबह 7:30 बजे से 9 बजे तक के मध्य यह समय होगा। आज पूर्व दिशा की तरफ आपको जाने की मनाही है, यानी कि दिशाशूल होगा पूर्व दिशा। विषय की ओर आते हैं और आपको बताते हैं कि यह चंद्र ग्रहण क्यों खास है, यह हमने आपको बताया। और अब राशि के अनुसार आपको कौन सा दान करना है और इस दान को करने के बाद आपको कौन सा फायदा होगा यह भी समझाएंगे। सबसे पहले यह समझते हैं कि यह चंद्र ग्रहण होता क्या है। देखिए, जब सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा एक ही सीध में आ जाएं और पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़े तो इसको हम खगोलीय घटना चंद्र ग्रहण कहते हैं। लेकिन यह चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णिमा को ही आता है, इस बात को भी आप समझ जाइए। यह चंद्र ग्रहण भारतीय समय अनुसार 16 मई 2022 को सुबह 7:58 से शुरू होकर 11:25 तक रहेगा, लेकिन संपूर्ण भारत में यह दिखाई नहीं देगा, तो इसलिए इसके सूतक और नियम यहां पर मान्य नहीं होंगे।
वृश्चिक राशि और विशाखा नक्षत्र में होने से और आज के दिन बुद्ध पूर्णिमा होने से, संयोगवश आज सोमवार भी है, तो सोमवार होने से यह ग्रहण बहुत विशेष हो गया है। काल पुरुष के अष्टम भाव में इस ग्रहण पर गुरु की विशेष दृष्टि होगी, यह भी समझ लीजिए। इस ग्रहण को दक्षिण पश्चिमी यूरोप, मध्य पूर्वी जो है अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका में बहुत आसानी से देखा जा सकेगा। तो कैसे करनी है इस ग्रहण काल के दौरान आपको पूजा अर्चना, क्या करना है ग्रहण काल के बाद आपको दान, और कौन सा फायदा होगा आपको समझाते हैं। मेष राशि वाले हनुमान जी की पूजा करें और ग्रहण काल के बाद लाल कपड़ा, लाल मसूर की दाल और साबुत हल्दी का दान जरूर करें। किसी निर्धन व्यक्ति को आज के दिन खाना जरूर खिलाएं। इससे आपके मन की इच्छा पूरी होने के साथ ही आप अचानक आने वाली दुर्घटनाओं से बच जाएंगे। तो मेष राशि वाले ये जरूर करें। बात करते हैं वृष राशि की। वृष राशि के अंतर्गत जितने जो लोग आते हैं देवी दुर्गा के कवच का पाठ करेंगे, यानी दुर्गा कवच का पाठ आपको हर परेशानी से बचाएगा। हल्के गुलाबी रंग के कपड़े और साबुत चावल का दान जरूर कर दीजिए। ग्रहण के बाद किसी गाय को आप थोड़ा सा चारा या पालक जरूर खिलाइए, या किसी गौशाला से आप जुड़े हैं तो वहां पर उनके लिए व्यवस्था करिए। ऐसा करने से आपकी सेहत की और आपके दाम्पत्य जीवन की मुश्किलें बिल्कुल दूर हो जाएंगी। मिथुन राशि के लोग भगवान विष्णु के 108 नामों का जाप करें और गऊ को चारा खिलाएं। ऐसा करने से बहुत सारी दिक्कतें आपकी खत्म होने वाली हैं। हरे मूंग और हरे कपड़े का दान करना बिल्कुल ना भूलिएगा। जब ग्रहण खत्म हो जाए तो आप किसी किन्नर की मदद करें, दवा देकर, वस्त्र देकर, खाना देकर, पैसे देकर आप उसकी मदद जरूर करें। ऐसा करने से मिथुन राशि वाले लोगों के रिश्तों में मधुरता आएगी और आपके कर्ज की समस्या हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। तो हमने आपको बताया मेष, वृष, मिथुन राशि वालों को ग्रहण काल के दौरान क्या करना है और कौन से उपाय अपनाने हैं और दान क्या करना है। अब समय हो चला है मेष, वृष, मिथुन राशि का दैनिक राशिफल जानने का, तो वो भी जानते हैं। मेष राशि, दिन खुशहाली लेकर आएगा। रात में देर से खाना बिल्कुल ना खाएं। सफेद वस्तुओं का दान करें। शुभ रंग होगा आपके लिए लाल। बात करते हैं वृष राशि की। स्थान परिवर्तन का योग है। नौकरी में पदोन्नति भी होगी। अचानक धन भी मिल सकता है। शुभ रंग होगा आपके लिए गुलाबी।
अगली राशि मिथुन राशि। दिन आलस्य से भरा रहेगा। जीवन साथी से भरपूर सहयोग मिलने वाला है। धन और उपहार की प्राप्ति होगी। आज के लिए शुभ रंग होगा फिरोजी। अब आपको बताते हैं कि हमारा जो अचूक महामंत्र है सफलता जरूर दे सकता है। तो सफलता के अचूक महा उपाय को लिए बिना आप कहीं ना जाएं। और किचन से हम एक ऐसी सामग्री आपके लिए लेकर आए हैं जो आपकी एक बहुत बड़ी परेशानी को खत्म कर सकती है। लेकिन पहले जानते हैं कर्क सिंह कन्या राशि वाले लोगों को क्या करना है ग्रहण काल के दौरान। कर्क राशि वाले लोग भगवान भोलेनाथ के पंचाक्षरी स्तोत्र का पाठ करेंगे। नागेंद्र हाराय त्रिलोचनाय भस्मांगरागाय महेश्वराय नित्याय शुद्धाय दिगंबराय तस्मै निकाराय नमः शिवाय। इस पंचाक्षरी स्तोत्र का पाठ करें। ग्रहण के बाद जरूरतमंद लोगों को सफेद कपड़े का दान करना बिल्कुल ना भूलिए। भगवान शिव के मंत्र का नमः शिवाय या ओम नमः शिवाय मंत्र का भी जाप आप करते रहिए। ऐसा करने से जितने भी कर्क राशि के लोग हैं उनके मानसिक तनाव कम होंगे, पेट की समस्या खत्म होगी और प्रेम प्रसंग में उनको सफलता जरूर मिलेगी। अगली राशि सिंह राशि। क्या करना है सिंह राशि वाले लोगों को? सिंह राशि के लोग चंद्र ग्रहण काल के दौरान देवी गायत्री के मंत्र का जाप करेंगे, वो भी 108 बार। ऐसा करने से उन्हें बहुत फायदा होने वाला है। गेहूं का, गुड़ का और कपड़ों का दान भी करिएगा। इससे जमीन जायदाद और उनके घर की समस्या एकदम से खत्म होगी और दाम्पत्य जीवन एकदम से मधुर हो जाएगा। तो सिंह राशि वाले ये उपाय जरूर करें। कन्या राशि के लोग चंद्र ग्रहण के दौरान अपनी माता की सेवा करें, जरूरतमंद लोगों को अन्न आदि का दान करें। ऐसा करने से कन्या राशि वाले लोगों का मनोबल बढ़ेगा और घर में मां लक्ष्मी का आगमन जरूर होगा। तो इस उपाय को कन्या राशि वाले जरूर करें ताकि उनकी माता का स्वास्थ्य भी ठीक रहे और उनके मनोबल में किसी तरीके से कोई कमी ना आने पाए। आइए अब जानते हैं कर्क सिंह कन्या राशि का दैनिक राशिफल। कर्क राशि, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। लंबी यात्रा का योग दिख रहा है। विवाह की परेशानी खत्म होगी। शुभ रंग होगा आपके लिए लाल। सिंह राशि, नौकरी में परिवर्तन का योग है। प्रेम संबंधी मामलों में आज आपको सफलता मिलने वाली है। विवाह के मामले सुलझ जाएंगे। शुभ रंग होगा आपके लिए सफेद। कन्या राशि, वाणी पर नियंत्रण रखें। धन के नुकसान से आज आप बच जाएंगे। जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन ना लीजिएगा, निर्णय ना लीजिएगा। शुभ रंग होगा आज के लिए काला।
अब बात करते हैं तुला राशि वाले लोगों की, क्या करना है ग्रहण काल के दौरान। भाई तुला राशि वाले जितने लोग जो हैं वो ग्रहण काल के दौरान श्री सूक्त का कम से कम 11 बार पाठ करें। जरूरतमंद लोगों को खिचड़ी का दान कर दें। ऐसा करने से तुला राशि के जितने जो लोग हैं उनको धन संबंधी और पारिवारिक जितने भी वाद विवाद होंगे वो बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। इस राशि में ही ग्रहण लग रहा है। भाई वृश्चिक राशि के लोग ग्रहण के दौरान 11 बार बजरंग बाण का पाठ करें और ग्रहण के बाद 11 लोगों को कम से कम मीठा खाना खिलाएं। ऐसा करने से वृश्चिक राशि वाले लोगों के ऊपर ये जो लगने वाला ग्रहण है उनके स्वास्थ्य में सुधार करेगा, गड़बड़ी नहीं करेगा और उनके नौकरी व्यापार की समस्या खत्म हो जाएगी। बात करते हैं अगली राशि धनु राशि की। धनु राशि के लोग ग्रहण काल के दौरान भगवान विष्णु के विष्णु सहस्त्र नाम का 7 बार पाठ करेंगे और गाय को चारा खिलाएं, केला खिलाएं, गऊ की सेवा करें और कपड़ों का दान जरूरतमंद लोगों को कर दीजिए। ऐसा करने से धनु राशि वाले जितने जो लोग हैं उनके रोग शांत हो जाएंगे। उनके परिवार का या कुटुंब का या जमीन जायदाद को लेकर कोई वाद विवाद चल रहा था तो वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। पहले जान लेते हैं तुला वृश्चिक धनु राशि का दैनिक राशिफल। तुला राशि, पुरानी दिक्कत भी आज खत्म होगी। घर में खुशी का माहौल बना रहेगा। शुभ रंग होगा गुलाबी। वृश्चिक राशि, आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, कारोबार में वृद्धि भी होगी। अपने रिश्तों में ईमानदारी बरतें। शुभ रंग होगा आज के लिए क्रीम। धनु राशि, अपयश का योग बना हुआ है, ध्यान रखिएगा। नौकरी में समस्याएं भी हो सकती हैं। अपने से बड़ों से आज के दिन आपको नहीं उलझना। शुभ रंग होगा आपके लिए नीला। अब ग्रहण काल के दौरान मकर राशि वाले लोगों को कौन सी सावधानी बरतनी है यह समझाते हैं। मकर राशि के लोग ग्रहण काल के दौरान सुंदरकांड का पाठ करेंगे और ग्रहण के बाद जरूरतमंद लोगों को बेसन से बना भोजन, बेसन से बने लड्डू का दान जरूर करिएगा और संभव हो तो पीपल के वृक्ष में आज के दिन जल जरूर अर्पित करें। मकर राशि वाले लोगों की नौकरी की समस्या खत्म होगी और रुका हुआ पैसा इस उपाय को करने से जरूर मिलेगा। अब बात करते हैं कुंभ राशि। शनि प्रधान राशि होती है ये। तो कुंभ राशि के लोग ग्रहण काल के दौरान हनुमान बाहुक का 3 बार पाठ करेंगे। बेसन या गुड़ से बने लड्डू आज के दिन जरूर दान करें और जरूरतमंद लोगों को अन्न का दान भी करिएगा।
पीपल के पेड़ की कम से कम 7 प्रदक्षिणा करें और पीपल के पेड़ के नीचे हो सके तो एक दीपक जलाएं। ऐसा करने से कुंभ राशि वाले लोगों को शारीरिक व्याधियां नहीं होंगी, वो बीमार नहीं होंगे और नौकरी व्यापार में हर तरीके से उन्नति दिखाई देगी। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि के लोग ग्रहण में 3 बार विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। 3 की संख्या का ध्यान रखिएगा आप, और साथ ही गाय को चारा खिलाएं या फल खिलाएं। ऐसा करने से मीन राशि वाले लोगों के भाग्य में हर तरीके से वृद्धि होगी। आइए अब जान लेते हैं मकर कुंभ मीन राशि का दैनिक राशिफल। मकर राशि, अपनों के साथ धोखा बिल्कुल ना करें। नौकरी में आज के दिन कोई बदलाव ना करिएगा। हड्डियों के रोग से बचें। शुभ रंग होगा आपके लिए हरा। कुंभ राशि, धार्मिक यात्रा का योग बना हुआ है। संपत्ति भी आप आज के दिन खरीद सकते हैं। त्वचा की समस्या से बचें। शुभ रंग होगा आपके लिए नीला। बात करते हैं मीन राशि की। परिवार में तनाव का योग बना हुआ है। लंबी यात्रा से आज के दिन बचें। अपनी वाणी पर, अपनी जुबान पर आपको काबू रखना होगा, संयम रखना होगा और आज के दिन शुभ रंग होगा आपके लिए पीला। तो हमने आपको बताया कि ग्रहण काल के दौरान आपको कौन सा उपाय अपनाना है और ग्रहण के बाद क्या दान करना है और इस दान को करने के बाद आपको कौन सा फायदा होने वाला है। अब समय हो चला है सफलता के अचूक महा उपाय को आपके साथ साझा करने का। आज सफलता के अचूक महा उपाय में आप 2 पीले फूल अपने कुलगुरु या अपने ईष्ट को अर्पित कर दें। ऐसा करने से आपका एक कार्य निश्चित तौर पर सफल होगा और कृपा बनी रहेगी। अब बात करते हैं माताओं बहनों की सेहत और उनके सम्मान की। आज हम माताओं बहनों के पेट की समस्या को लेकर यदि वो बहुत समय से परेशान थी तो क्या ऐसा उपाय अपनाना है कि उनके पेट की एसिडिटी या पेट को लेकर जो समस्या बनी हुई थी वो बिल्कुल खत्म हो जाए। देखिए, आधा चम्मच जीरा आप रात में भिगोएं और उसे सुबह उबाल कर थोड़ा थोड़ा करके पीजिए, आपको फायदा बहुत होगा। बात करते हैं आप माताओं बहनों के सम्मान की, जिसकी वो हमेशा से हकदार हैं। एक गुड़हल का फूल देवी दुर्गा को आज यानी कि बुद्ध पूर्णिमा के दिन आप अर्पित कर दें, आपको बहुत फायदा होगा, आप हर जगह सम्मानित बनी रहेंगे।
अब बात करते हैं रसोई घर के महा उपाय की, जो हर दिन हम आपके साथ साझा करते हैं। आज हम रसोई घर से लेकर आए हैं आपके लिए इलायची। आप 5 साबुत छोटी इलायची लें, देवी सरस्वती को अर्पित करें, मन की इच्छा बोलें और जब किसी कार्य के लिए आप निकलें तो एक इलायची आप उसमें उठाइए उसमें से और आप उस इलायची को खाकर अपने कार्य के लिए चले जाइए। देवी महासरस्वती की कृपा से आपको जरूर सफलता मिलेगी। तो आज हमने आपको बताया कि किस तरीके से ग्रहण काल के दौरान, जो कि ग्रहण भारत में दृश्य नहीं है क्योंकि चंद्रमा एक है, वह पीड़ित जरूर होगा, तो आपके ऊपर इस चंद्र ग्रहण का कोई दुष्प्रभाव ना आने पाए, इसलिए हमने आपको ग्रहण काल के दौरान कौन कौन से उपाय अपनाने हैं और ग्रहण काल के बाद क्या दान करना है और ऐसा करने से आपकी कौन सी समस्या खत्म होगी, आपको बताया। तो jyotish guru फिर किसी नए विषय को लेकर आपके समक्ष आएंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Zee News. नमस्कार।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.